सूपर बहात बच्चो आज हम सिखेंगे गः घर बनाना आज हम क्या सिखेंगे व्यंजन गः बनाना गः गः गड़ी अब आप सब बच्चे देखोगे गः बनाने के लिए हम क्या करते हैं यहाँ पे dot, यहाँ पर dot, और यहाँ पर dot ऐसे-ईसी dot तो हमने गा-गंला में भी लगाई थी, ना अब देखो हम गा-घर के लिए ऐसी dot को कैसे use करेंगे हम यहाँ पर c बनाएंगे, फिर यहाँ पर फिर हम यहाँ से iir c dot को ऐसे line को उपर लेके जाएंगे यहाँ पर डोट बिल्कुल इसी डोट के उपर एक डोट और बिल्कुल इसी डोट के नीचे एक डोट यहाँ पर बना देंगे वन और आप क्या सकते हो standing line उपर एक sleeping line यह क्या बन गया हमारा घड़ा फिर से बनाए यहाँ डोट लगाई यहाँ डोट लगाई यहाँ डोट लगाई यह वली डोट तो आपको हागे लगाने अब क्या करेंगे इन डोट के साथ यहाँ पर सी बनाया यहाँ पर और इसको ऐसे उपर लेकर गए फिर इस डोट के बिल्कुल उपर डोट इस डोट के बिलकुल नीचे डोट ऐसे यहाँ पर एक स्लिपिंग लाइन यह हमारी बन गई घगंटी फिर से बनाएं यहाँ पर डोट यहाँ पर डोट यहाँ से यहाँ से और यह ऐसे फिर Slipping Line फिर से यहाँ डोट यहाँ डोट यहाँ पे सी यहाँ पर ऐसे और इसको आगे लेकर गए ऐसे फिर इसके उपर डोट नीचे यहाँ पे डोट One Slipping Line गर यहाँ से ऐसे इसको यहाँ पर लेकर गए यहाँ बन गया हमारा गोसला अब हम फिर से बनाए यहाँ पर डोट लगाई यहाँ पर डोट लगाई यहाँ पर डोट लगाई यहाँ से सी यहाँ से सी इसको उपर लेकर गए, यहां तक, यहां परेग्डोट, यहां परेग्डोट, और इसका फन बना दिया, यह हमारा बन गया घगोडा, आपको आया घग बनाना, घगोसला, घगोडा, घगंटी, घगर, घगोडा, आप सब बच्चे भी प्रैक्टिस करोगे इसको बनाने की, तन्यवाद!